जी हाँ दोस्तों, एक लेटर आप लोगों के सामने है, देख सकते हैं ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस यानी कि कल की डेट का ही दोस्तों ये लेटर है। जी हाँ, अगर कोई भी दोस्तों विभाग चाहे तो ठेकेदार या फिर एजेंसी किसी भी कर्मचारी का दोस्तों एक भी पैसा नहीं खा सकती। जी हाँ, क्यों हम ऐसा कह रहे हैं? क्योंकि बहुत बार देखने में मिलता है कि जो ठेकेदार होता है वो कर्मचारियों का ESI नहीं कटवाता या फिर PF जमा नहीं करवाता, उनको किसी प्रकार का कोई हिसाब किताब नहीं देता और विभाग है कि दोस्तों कोई जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं होता क्योंकि वो ठेकेदार के कर्मचारी होते हैं। लेकिन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक लेटर जारी किया गया है दोस्तों ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस की डेट में, जिसमें ठेकेदार को दोस्तों यहाँ पर ये तलब कर लिया गया है, यानी कि उसको बुला लिया गया है, क्योंकि उसने यहाँ पर एजुकेशन डिपार्टमेंट चंडीगढ़ के तहत दोस्तों काम करने वाले कुछ जो ग्रुप डी के कर्मचारी थे उनका EPF ESI जमा नहीं करवाया था। जी हाँ, EPF ESI जमा नहीं करवाने पर उसको ये नोटिस जारी करके बुला लिया गया है चौदह तारीख को। जी हाँ, आज जैसे बारह तारीख है तो सोमवार को उसको बुला लिया गया है और उसका स्पष्टीकरण मांग लिया गया है। भाई आपने क्यों अब तक कर्मचारियों का EPF ESI जमा नहीं करवाया है, जबकि विभाग ने अपनी तरफ से उस ठेकेदार को दे दिया है भाई इनका कर्मचारियों का पैसा, लेकिन ठेकेदार ने जमा नहीं करवाया है। बताया गया है यहाँ पर अगस्त 2022 से मार्च 2023 तक के बीच का इनका कर्मचारियों का ये पैसा पेंडिंग है, तो क्यों नहीं जमा करवाया? या तो वो स्पष्टीकरण देगा या फिर इस दौरान जो भी एक दो दिन उसके पास बचा है तुरंत खाते में पैसे डलवाएगा, वरना उसकी एजेंसी को दोस्तों ब्लैक लिस्ट किया जा सकता है, उसकी जो सिक्योरिटी राशि जमा है उसको जब्त कर लिया जाएगा और कर्मचारियों का पैसा वसूल कर लिया जाएगा। और साथ में जो ब्लैक लिस्ट का काम है वो तो होता ही है। पहले भी एजुकेशन चंडीगढ़ डिपार्टमेंट ने दोस्तों बहुत सारे ठेकेदारों को समय पर सर्विस न देने से कर्मचारियों को परेशान करने वाले ठेकेदारों को ब्लैक लिस्ट किया है और ये बहुत अच्छा कदम कह सकते हैं। इससे सभी ठेकेदार हैं जितने भी, चाहे वो एजेंसी के थ्रू लगे हुए हैं, उन सभी के मन में एक डर तो रहना ही चाहिए कि उन्होंने अगर अपने कर्मचारियों को सुविधाएं नहीं दी जो उनका हक बनता है तो उनको ब्लैक लिस्ट किया जा सकता है, उनको बाहर का रास्ता दिखाया जा सकता है और उनकी सिक्योरिटी राशि को जब्त किया जा सकता है। हरियाणा में कई बार ऐसे मामले देखने में आते हैं कि जब अधिकारी जाते हैं अपने जो है जो कर्मचारी हैं वो जो जाते हैं अपने अधिकारी के पास भाई शिकायत लेकर हमारा ठेकेदार हमें समय पर सैलरी नहीं दे रहा है, तो बोल देते हैं सीधी सीधी ठेकेदार की जिम्मेदारी है, हमारा इसमें कोई रोल नहीं है। जबकि अगर विभाग चाहे अधिकारी चाहे तो ठेकेदार पर दबाव बना सकते हैं इस तरह से, जैसे कि यहाँ पर बनाते हुए दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर ठेकेदार का ठेका रद्द किया जा सकता है अगर वो समय पर अपनी सभी नियम शर्तों को पूरा नहीं करता है। तो एक ये उदाहरण है सभी कर्मचारियों के लिए, अगर वो चाहें दोस्तों तो डिपार्टमेंट पर दबाव डाल सकते हैं कि वो ठेकेदार पर दबाव डाले और उनकी सभी सुविधाओं को दिलवाए जो कर्मचारियों को मिलनी चाहिए। तो इसके बारे में आपके अपने क्या विचार हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस तरह का दबाव जो शिक्षा विभाग डाल रहा है, अच्छा है नहीं है जो भी है, लेकिन हम ये कहेंगे कि ये बहुत अच्छा काम है। ठेकेदारों के ऊपर इस तरह का दबाव होना चाहिए ताकि वो सभी कर्मचारियों को समय पर सुविधाएं उपलब्ध करवा सके। तो दोस्तों एक अपडेट आप लोगों के लिए थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कर्मचारियों जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.